नमस्कार साथियों, जैसे कि आपको पता है कि मैं इसमें transformer से रिलेटेड वीडियो डालते रहता हूँ। तो भैया अपने पास में और एक आज जॉब आया है हंड्रेड के का, ये डी टी आर है, ठीक है।
हाँ, उसकी राड़े पूरी खराब हो गई, राड़े देख लेते हैं उसको, उठा के देखते क्या है।
तो जैसे कि इसमें देखिए राड बुशिंग्स होती है, देखिए सब खराब हो गई है ना, तो इसको हम क्या करेंगे अभी रिपेयर करेंगे, मतलब ये सब चेंज करेंगे। तो ये भैया अपने बहुत एक्सपीरियंस है, इसको बहुत सालों से काम कर रहे हैं। तो देखिए इसको डी टी आर को क्या कर रही है, खोल रहे हैं, ठीक है। तो इसके अंदर का भी सब आपको हम पूरा ए टू जेड सब चीज दिखाएंगे इसमें, है ना। आपको पता है मैं इसमें इससे रिलेटेड वीडियो डालते रहता हूँ, ठीक है। तो ये अपना इलेवन के we side है, इसका ये एच टी का बुशिंग है, हाई टेंशन जिसको बोलते हैं हम। तो ये देखिए ये सब ढीला हो गया है, ये जॉब आया हुआ है अपने पास में, है ना। तो ये देखिए ये आ, इसका बुशिंग का देखिए इसका जो केप होता है ये भी खराब हो चुका है, ठीक है। आ, इधर देखिए एल टी साइड में भी आपको दिखा देता हूँ, है ना। इधर आइए भैया दिखाइए, इधर दिखाना। ये देखिए इधर का भी देखिए ये जो बुशिंग्स है ना, ये देखिए ये सब क्या हो गया है, खराब हो गया है, मतलब कि ये बदलने पे आ गया, मतलब कि इसको भी हमको बदलना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको भी हम अभी चेंज करेंगे। तो वो भैया अभी खोल रहे हैं पूरा, हम जब खुल जाएगा तो सब इसके अंदर का बताएंगे ना। ये पता है आपको कंजर्वेटर टैंक है, कई बार बता चुका है ना, ठीक है।
तो खोल के देखो तो।
तो ये देखिए ये खुल रहा है अभी transformer पूरा, है ना, ठीक है। तो देखो साथियों हमारा जॉब खुल चुका है, पूरा का पूरा इन्होंने खोल दिया। तो देखिए अंदर में भैया इसका ऑयल जो है ना पूरा पक गया है, मतलब कि ऑयल भी पूरा खराब होने पे आ गया। देखिए कितना पक गया है इसका, मतलब ऑयल भी हमको चेंज करना पड़ेगा, इसका
की तो वाट लग गई है।
अरे वाला लगा ना बाबा,
ऑयल भी लगेगा इसमें, है ना। इधर देखिए एल टी साइड की ये बुशिंग्स है, ये बुशिंग है, ये केप मतलब डिबरी लगी हुई है ना, इसको हम नट बोलते हैं, ठीक है।
अच्छा लगा रहा।
स्लिप मार रहा है ना, तो इसको भी खोल रहे हैं क्योंकि हमको इसकी जो winding है, winding बोलते हो साथी साथी, मतलब इसका जो रॉड है ना उसको हमको क्या चेंज करना है, क्योंकि जो इसकी रॉड है ना वो जल चुकी है, ठीक है, आ, वो जल चुकी है।
नहीं खुल रहा। अब इधर का मुंह लगा, और लग रहा था। अरे इधर का मुंह लगाना टाका। हाँ
और then उसके बाद में ये जो इधर इलेवन के साइड की है ये भी जल चुकी है।
हाँ, थोड़ा।
भैया धीरे धीरे खोलना, नहीं स्लिप मार रहा थोड़ा हिसाब से खोलना। देखिए ये खुल रहा है यार, बहुत दिनों बाद खुल रहा है transformer, तो मतलब जंग आग लग गया इसमें, है ना। तो अगर साथियों इसकी थ्योरी की बात करें, जो transformer होता है म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसमें अंदर में इलेक्ट्रिकली कोई भी कनेक्शन नहीं होता, मैग्नेटिक कनेक्शन होता है। मतलब कि इसमें साथियों दो winding होती है, एक प्राइमरी winding होती है, एक सेकेंडरी winding होती है। प्राइमरी winding ये अपनी यह कहलाती है कौन सी, एच टी साइड की इसमें, क्योंकि हम इलेवन के वी की सप्लाई इसमें देते हैं। एंड आउटपुट में हम साथियों four forty volt three phase four wire की सहायता से जो हमारे घर में आती है ना मीटर, एनर्जी मीटर में, है ना, ये इसके माध्यम से आती है, ठीक है। तो आपको पता हो गया जो transformer होता है म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत का करता है, स्वप्रेरण जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, अपना जो थ्योरी में बोला जाता है, ठीक है। ये भैया इसको खोलने का प्रयत्न कर रहे हैं, तो देखिए खुल रहा है, ठीक है।
पानी आ रहा है।
ये क्या होती है अपनी सी आर जी ओ, सिलिकॉन, मतलब कि सिलिकॉन स्टील की क्या होती है साथियों, कोर होती है ये, है ना, ठीक है।
ओ बाबा, पानी आ रहा है। ओ कहाँ हो जाएगा ना।
core होती है, तो उसको भी अभी जब ये जॉब को ऊपर उठाएंगे, जॉब कब उठेगा साथियों पूरा ये, जब अपनी ये लॉकिंग से देखिए ये लॉकिंग ये खुल जाएगी, है ना। ये देखिए सब पूरा जल गया है, कल गया है, देखिए इसका केप क्या बोलते हैं इसको, केप बोलते हैं ना, हाँ, ये वाइशर और ये देखिए रबर सब जल गया है, ये भी सब मतलब को पूरा का पूरा रिपेयर करना पड़ेगा।
रबड़ रबड़
इसीलिए क्या होगा आ, इसकी जो मतलब जो उधर देखिए इसको क्या लॉकिंग बोलते हैं ना, लॉकिंग खुलेगा, जॉब ऊपर आएगा, है ना, उसके बाद में आ, मतलब कि ये रिपेयर होगा पूरा, है ना, ठीक है।
हम्म।
आ, और साथ ही आपको बता देना चाहूँ कि जो transformer होता है उसकी क्या होती है रेटिंग, केवीए में होती है, किलो वोल्ट एम्पियर जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो ये हंड्रेड केवी का डी टी आर है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। हाँ, और साथ ही इसके बारे में आपको यह भी पता होना चाहिए, इसको बोलते हैं रेडिएटर्स, ठीक है। यह क्यों लगे होते हैं, इसमें क्या होता है देखिए, इसमें अंदर में दिखाता हूँ, ये देखिए इसमें हॉल है, तो जब ये ऑयल पूरा भरा हुआ रहता है ना, तो ये ये इनके मतलब क्या होता है, जब ये लोड पे रहता है, ऑन लोड कंडीशन पे रहता है transformer, तो उस कंडीशन पे क्या होता है, ऑयल भी क्या होता है, गर्म होता है, तो ये ऊपर नीचे होता है, मतलब कि ऊपर फिर नीचे, मतलब है ना। तो ये देखिए ये होल्स दिख रहे हैं आपको यहाँ पे, इसके माध्यम से इन जो रेडिएटर्स है ना ये इनमें जाता है। तो देखिए जो कूलिंग मतलब हवा के माध्यम से क्या होते रहता है, ये कूलिंग होते रहता है, है ना, ठंडा होते रहता है, ठीक है। क्योंकि साथियों transformer जब लोड भी होता है ना तो बहुत गर्म हो जाता है, ठीक है। और ये मेन टैंक है, आप सबको पता होना चाहिए। और ये गैस्केट है, ये लीकेज ना हो, मतलब ऑयल बाहर ना आए, इसलिए ये गैस्केट लगा के होती है, ठीक है। और इसके ऊपर का भी हमने थोड़ी देर पहले देखा है ना, ठीक है, वो सब देख लिया आपने, ठीक है। कंजर्वेटर था, है ना। ये बुशिंग भी चेंज करना पड़ेगा, है ना, नहीं बुशिंग लग जाएगी,
हम्म हम्म। दूसरा खुल जाएगा तो खुल जाएगा ना।
हाँ ये चारों नट खोलना पड़ेगा।